लो है। तुम पीछे से किसी ने नेट फेंका था ठीक है?
तो गाइस एक साथ तीन लोगों को इतने तेज़ मारना क्लोज क्वार्टर में बहुत मज़ा आया मुझे देख के। खासकर जो आखिरी किल था उसमें तो इन्होंने शॉटगन की आवाज़ सुन के पीछे घूम के मारा, स्मोक में स्पॉट करके फिनिश किया, मुझे तो बहुत मज़ा आया देखने में। तो गाइस आज हम इन प्लेयर को देखने वाले हैं, इनका नाम है IgKakarot, इनका YouTube पे चैनल है और ये रोज़ के रोज़ लाइव स्ट्रीम करते तीन से चार घंटा non stop without fail every single day. तो मैं इनके लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। इनसे काफ़ी कुछ सीखने मिला मुझे लास्ट तीन चार दिनों में और मैं चाहूँगा कि आप भी सीखें। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं।
कितना है?
चार है।
ठीक है ठीक है जा रहा हूँ। अरे भाई बैठ गया यहाँ पे। एक राइट में भी है राइट में भी है। अरे भाई गॉड।
तो गाइस मुझे तो बहुत मज़ा आया ये गेम प्ले देख के। एंड चलिए इसको ब्रेक डाउन करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो हमने इनमें देखी वो ये कि जैसे ही एनिमी स्क्वाड ने रश किया, इन्होंने एक ग्रेनेड लिया, उसको लोटस पे कुक करके नीचे थ्रो किया, क्योंकि अक्सर जब आप कोई घर पे पुश करते हो आप टीपीपी लेके वेट करते हो कि आपको साउंड आए या ऐसा कुछ हो ताकि आप you know accurately locate कर सको कि एनिमी टीममेट है किधर। तो आ, उन्होंने उसका फ़ायदा उठाया और नीचे एक टॉस कर दिया, होपफुली कि कोई डैमेज हो जाए। डैमेज हुआ नहीं पता नहीं, बट ये बहुत अच्छी स्किल। अगर सोचिए चारों टीममेट एक एक साइड पे भी ग्रेनेड थ्रो करते हैं और अगर उनको एक नॉक भी आता है तो एनिमी का स्क्वाड का जो रश है इंस्टेंटली रुक जाता है। वो आपके लिए बहुत बड़ा बोनस है, क्योंकि अगर वो रिवाइव नहीं करने जाते तो आप फोर we three खेल दें और अगर कोई रिवाइव करने जाता तो आप टू we four खेल दें, जो कि बहुत एडवांटेजेस है आपके लिए। सेकेंडली इन्होंने टीपीपी से एफपीपी पे स्विच किया, जो कि बहुत अच्छा मूव है, खासकर सी वन बैरल चाहे कस्टमाइज आप कर लेते हैं तो उसका डैमेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। खासकर जब आप क्लोज रेंज में हो तब आपका कैरेक्टर मॉडल भी आपको शायद परेशान कर सकता है। तो आप अक्सर देखेंगे कि जब प्रो प्लेयर्स खेलते हैं क्लोज क्वार्टर्स में तब वो टीपीपी से एफपीपी ज़रूर स्विच करते हैं। तो आप भी शायद ये करके देख सकते हैं, आपको भी शायद इसमें हेल्प मिल सकती है।
आगे बढ़ते हैं। तो आपने देखा ये जो बालकनी से कूद जाते हैं बाहर, और वो उनका करने का रीज़न ये है कि जैसे ही आप कोई स्क्वाड हाउस पे पुश करते हो सबसे पहले आप नेड एंड मॉली की बरसात कर देते हो वहाँ पर, मतलब जैसे आपको फ्री में मिलता है। और उससे बचने के लिए सबसे अच्छा तरीका है बाहर घुस, आप बाहर कूद जाओ। एनिमी टीम भी एक्सपेक्ट नहीं करती है कि आप बाहर कूद के उनको मारने लगोगे इंस्टेंटली, तो इनके पास बहुत अच्छा एडवांटेज होता है। सेकेंडली, जब इनको पहला नॉक मिल जाता है, ये थोड़ा फॉल बैक करते हैं, रीलोड करते हैं, उनको पता है कि एनिमी मतलब सामने वाला आ रहा है, और सामने वाले की भी मेंटालिटी है कि उसको रश करना, because uh, उन्होंने रश किया है तो सामने वाला उस मेंटल स्टेट से तब तक निकला नहीं था, वो रश कर गया। उसका फ़ायदा उठाते हुए ये अपने टीममेट के साथ थे, अगर ये नॉक होते तो टीममेट भी इनका ट्रेड निकाल सकता था, और इन्होंने काफ़ी अच्छे से उसको उधर नॉक कर दिया। तो दो लोग इसने ऐसे ही नॉक कर दिए। फिर हम देखते हैं कि शायद इसको फुटस्टेप आता है कि कोई ऊपर जा रहा है या बस उसको नीचे से फुटस्टेप आता है। उसने सोचा कि कोई स्टेयरकेस से अगर ऊपर पुश कर रहा है, उसके लिए भी एक नेड रेडी करके रखा था। अनफॉर्चुनेटली नेड ऊपर पहुंचा नहीं, बट वो काफ़ी अच्छी थिंकिंग थी, जो क्विक थिंकिंग बोलते हैं, थिंकिंग ऑन your feet, वो उन्होंने काफ़ी अच्छे से दिखाया यहाँ पे। और फिर देखते ही देखते तीसरा बंदा नॉक हुआ, और सबसे मज़ेदार था चौथे बंदे को जो उन्होंने नॉक किया, भाई साहब मज़ा ही आ गया, क्योंकि वो पूरा रिफ्लेक्स था। अगर आप देखेंगे उसको, मैं रिप्ले करता हूँ, अगर आप देखेंगे तो पूरा का पूरा रिफ्लेक्स पे मारा है इन्होंने, इतना ज़्यादा खेला हुआ है इन्होंने कि अब मैं ये सोच रहा हूँ कि जब ये कस्टम्स आएंगे तब क्या ये हर बार 10 या 12 किल तो निकाल ही पाएंगे। इनके लिए तो देख के लग रहा भी नहीं है कि चैलेंज होगा, राइट। तो Kakarot की गेम प्ले से हमने आज ये देखा कि जब कोई आपके ऊपर पुश कर रहा है और आपको पता है वो दूर से आ रहा है, पास से नहीं, अगर वो दूर से दिख रहे हैं, एक ग्रेनेड को करके रखो, कैंसिल कर सकते हो आप। And as far as positioning goes, तो ये बाहर थे पूरा टाइम और बाहर से इन्होंने एक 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 करके पिक किया। तो guys this is another important thing जो हमने इधर देखी, वो ये कि आप कभी भी फाइट अपने एडवांटेज में लेना चाहते हो, कभी भी आप वन we to में नहीं जाना चाहते, आप उसको वन we one में कन्वर्ट करना चाहते हो, और वन we one में आप एनिमी को अपनी तरफ खींच के सिचुएशन का एडवांटेज लेके मारना चाहते हो। जैसे सेकंड प्लेयर को इन्होंने मारा, ये बाहर गए, उसको अट्रैक्ट किया अपनी तरफ और ये कवर के पीछे थे, टीपीपी का यूज़ किया और एनिमी को मार दिया। तो गाइज मैंने तो काफ़ी कुछ सीखा इनसे आज, एंड जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, इनकी लाइव स्ट्रीम होती है रोज़ के रोज़, उसका लिंक चैनल का मैं ज़रूर डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, जाके चेकआउट करिए, सीखिए इनसे कुछ, मैंने काफ़ी कुछ सीखा है। तो यस गाइज, ये था आज का वीडियो, एंड मैं काफ़ी कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इनसे जब कस्टम्स आएंगे। अगर मैं आपकी जगह होता तो डेफिनेटली इनको अप्रोच करके पूछता, भाई जगह है मैं आऊँ, या भाई मेरी टीम में आ जा। तो गाइज अपनी टीम्स बनाना स्टार्ट कर दो, क्योंकि जब कस्टम्स आएंगे तब ऐसे ही प्लेयर्स डोमिनेट करने वाले हैं, और अगर आपको डोमिनेट करना और आपको प्रेस्टीज वो फेम चाहिए तब इसे अपनी टीम के साथ प्रैक्टिस करने लग जाइए। तो गाइज ये था आज का वीडियो, अगर आपको पसंद है और आपने कुछ सीखा तो लाइक करिए, अगर ऐसा कंटेंट और देखना है तो सब्सक्राइब करिए, एंड अगर आपके कोई सजेशंस है तो कमेंट्स में छोड़िए, मैं हर एक कमेंट रीड करता हूँ। But yeah that was the video and I will see you in the next one.